हेलो दोस्तों, नमस्कार। MASTER TECHNICIAN चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में कमिंस के BS4 ajinkya और अम्ब्रेला इंजन को स्टार्टर से स्टार्ट करने के लिए कनेक्शन कैसे होते हैं वो ECU के पिंस के डिटेल के साथ हम जान लेंगे, ताकि कोई भी कमिंस की BS4 5.9 engine वाली गाड़ी हो तो आप उसे आराम से स्टार्ट कर सकते हो। इसलिए इस वीडियो को पूरा देखना और अगर आप इस चैनल पर नए हो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। कमिंस के 5.9 इंजन में दो टाइप के इंजन होते हैं, एक अजिंक्य और दूसरा अम्ब्रेला। अब ये कैसे पहचानेंगे? अगर गाड़ी में नीचे वाटर सेपरेटर प्लास्टिक का काला कलर का फिल्टर ऐसा लगा हो तो समझना है अम्ब्रेला इंजन है, और अजिंक्य में ये मेटल वाला फिल्टर हमें दिखाई देगा। और दूसरा तरीका है जो हाई प्रेशर पंप से कॉमन रेल के लिए जाने वाला डिलीवरी पाइप, उसके ऊपर अगर दो पाइप लगे हुए हैं तो अजिंक्य इंजन समझना, और एक पाइप सिंगल लगा हुआ है तो अम्ब्रेला इंजन है समझना। इन दोनों टाइप के इंजन के अंदर ECU एक ही टाइप का लगता है, CM2880। तो इससे अंदर से निकलने वाला जो वायरिंग हार्नेस का कनेक्टर्स और पिंस है वो हमेशा सेम ही रहेंगे। तो अब हम इसका starting circuit कैसा होता है इसके बारे में जानकारी ले लेते हैं। अब इस ECU के अंदर दो सॉकेट होते हैं, वो सॉकेट का नाम दिया गया है J1 और J2। जो J1 वाला सॉकेट होता है उससे निकलने वाला वायरिंग हार्नेस इंजन के लिए होता है, उसका कनेक्शन सिर्फ इंजन के लिए मिलेगा। तो उसमें क्या क्या आता है आगे देख लेते हैं। तो उसका कनेक्शन क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर के लिए होता है, दूसरा कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर, तीसरा फ्यूल रेल प्रेशर सेंसर, चौथा हो गया इंटेक मैनिफोल्ड एयर प्रेशर, पांचवा engine coolant temperature sensor, oil pressure switch, metering unit, उसे फ्यूल पंप एक्चुएटर बोलते हैं, डाटा लिंक कनेक्टर हो गया, उसमें can low can high का कनेक्शन होता है। अब आते हैं हम दूसरे सॉकेट के ऊपर जिसे J2 नाम से जाना जाता है। उसमें क्या क्या कनेक्शन होता है? Accelerator pedal assembly, OBD2 data link connector, exhaust brake switch signal के लिए, वापस ब्रेक पेडल स्विच का सिग्नल हो गया, और स्टॉप इंजन लाइट का कनेक्शन हो गया। ये एम्बर कलर का driver warning lamp, malfunction indicator lamp, इनका कनेक्शन होता है। इग्निशन स्विच का कनेक्शन और वाटर इन फ्यूल सेंसर का कनेक्शन हो गया, व्हीकल स्पीड सेंसर का कनेक्शन हो गया, और एग्जॉस्ट टेम्परेचर सेंसर्स उनके लिए होता है, कूलेंट टेम्परेचर सेंसर्स और हो गया ambient temperature sensor, starter lockout relay उसका कनेक्शन हो गया, और विस्कोस फैन उसका भी कनेक्शन होता है, एग्जॉस्ट ब्रेक का कनेक्शन हो गया, एयर असिस्ट वॉल रहता है उसका कनेक्शन, डजिंग यूनिट इसका कनेक्शन, ये सब का कनेक्शन J2 का Wiring हार्नेस के सॉकेट में चला जाता है और ये सब सारा कनेक्शन गाड़ी के वायरिंग के साथ रहता है। अब इंजन को स्टार्ट करने के लिए कौन सा कौन सा वायर कहाँ कहाँ पे जाता है उसका हम कनेक्शन कैसा होता है ये देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमारा ये बैटरी होता है, दो बैटरी होता है, वो 24 वोल्ट का सीरीज में ज्वाइन किया हुआ रहता है। बैटरी के एक पॉजिटिव कनेक्शन से वायर निकला हुआ रहता है, उसमें 30 एम्पियर का एक फ्यूज़ लगा हुआ रहता है। वहाँ से 3 वायर का कनेक्शन अभी आगे दिख रहा है उस हिसाब से ECU के J2 वाला Wiring हार्नेस का सॉकेट है, वहाँ पे 1, 3 और 5 नंबर के पिन में यहाँ लग जाता है। और दूसरा कनेक्शन होगा बैटरी से निकला हुआ अर्थ का कनेक्शन, ये अर्थ का सिंबल है। ये जो अर्थ का कनेक्शन है उसका भी 3 कनेक्शंस, मतलब ECU का पिन नंबर 2, 4 और 6 यहाँ पे लग जाता है। उसके बाद बैटरी के मेन कनेक्शन से ही इग्निशन स्विच के यहाँ एक कनेक्शन गया हुआ रहता है। इग्निशन स्विच के अंदर 3 स्टेप होते हैं, एक एक्सेसरीज, दूसरा इग्निशन और तीसरा सेल्फ। तो उसमें से पहला कनेक्शन में चला जाएगा, एक्सेसरीज चालू हो जाएगा। तो एक्सेसरीज में क्या क्या होता है, एक्सेसरीज से भी एक कनेक्शन आता है, उसी के बीच में भी एक फ्यूज का कनेक्शन होता है, उसी से 4 वायर निकला हुआ रहेगा जो ECU के J2 वाले सॉकेट में रहेंगे। उसका पिन नंबर रहेगा 56, 35, 36 और 34। उसके बाद चले आते हैं इग्निशन ऑन करने के बाद। हम इग्निशन जब ऑन करेंगे उस टाइम वहाँ से भी एक कनेक्शन चला जाएगा ECU का 15 नंबर पिन के अंदर, उसी के बीच में भी 5 एम्पेयर का फ्यूज लगा हुआ होगा। अब आता है स्टार्टर लॉकआउट रिले का कनेक्शन, उसमें भी आता है ECU का 9 नंबर और 57 number, 57 number pin starter lockout relay के लिए वो 2 वायर का कनेक्शन चला गया रहता है। रिले का पिन नंबर 85 और 86 में, इस रिले से 87 पिन से स्टार्टर के लिए कनेक्शन गया हुआ रहता है और 30 नंबर पिन से न्यूट्रल रिले के यहाँ पिन 30 के यहाँ उसका कनेक्शन चला गया रहता है। अब न्यूट्रल रिले से 30 नंबर पिन से उसका कनेक्शन चला गया रहता है इग्निशन स्विच में क्रैंक के यहाँ पे, उसी का एक कनेक्शन रिले के 86 नंबर पिन के यहाँ चला गया रहता है और 87 नंबर पिन में ग्राउंड रहता है जो न्यूट्रल स्विच से आया हुआ रहता है, गियर बॉक्स के जो ऊपर जो न्यूट्रल स्विच लगा हुआ रहता है वहाँ से आया हुआ रहता है। अब ध्यान से देखिए इस सर्किट को, इससे ज़्यादा इस सर्किट के अंदर कुछ है ही नहीं। जब हमें starting problem आएगा तो ये सर्किट हमें बहुत काम आएगा। न्यूट्रल स्विच से न्यूट्रल रिले तक एक कनेक्शन आया हुआ है। वहाँ पे पॉजिटिव का कनेक्शन इग्निशन स्विच से ही मिला हुआ है, तो वो रिले एनर्जाइज होने के बाद न्यूट्रल रिले का 30 नंबर पिन का कनेक्शन 87 पिन में चला जाता है और वो कनेक्शन स्टार्टर लॉकआउट रिले में चला गया है। स्टार्टर लॉकआउट रिले में ECU से जो 9 और 57 नंबर पिन से आया हुआ कनेक्शन है वो स्टार्टर लॉकआउट रिले को एनर्जाइज करता है। उसके बाद स्टार्टर हमारा स्टार्ट हो जाता है और इंजन को घुमाकर इंजन को स्टार्ट कर देता है। दोस्तों, अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करना। धन्यवाद।